हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे हैं daily 25 idiom and phrases और आज का जो हमारा पहला idiom है वो है through thick and thin. Through thick and thin का मतलब होता है अंडर ऑल सर्कमस्टेंसेस, सभी परिस्थितियों में। थ्रो थिक एंड थिन का मतलब होता है अंडर ऑल सर्कमस्टेंसेस, सभी परिस्थितियों में। नेक्स्ट idiom है to and fro. To and fro का मतलब होता है फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड, मतलब आगे पीछे करना। टू एंड फ्रो का मतलब होता है फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड, आगे पीछे करना। तो अगर आप किसी गाड़ी को आगे पीछे कर रहे हो तो वहाँ पे हम ये idiom यूज़ कर सकते हैं to and fro. Next idiom है to the backbone. To the backbone का मतलब होता है थोरोली, पूरी तरह से। टू द बैकबोन का मतलब होता है थोरोली, पूरी तरह से। नेक्स्ट idiom है हमारा take to heels. Take to heels का मतलब होता है टू रन ऑफ, भाग जाना। इस idiom को हम याद कैसे रख सकते हैं? वैसे कि हिल्स, कोई अपनी हील लेके भाग रहा है, मतलब कोई अपनी एड़ी लेके भाग रहा है, तो कोई अपनी एड़ी लेके भाग रहा है, इसका मतलब वो खुद भाग रहा है। तो टेक टू हिल्स मतलब कोई अपनी एड़ी लेके भाग रहा है, इसका मतलब वो खुद भाग रहा है। तो टेक टू हिल्स का मतलब हो जाएगा टू रन ऑफ, भाग जाना। नेक्स्ट idiom है to talk double Dutch. To talk double Dutch का मतलब होता है टू टॉक फुलिशली, मतलब मूर्खतापूर्ण तरीके से बात करना। उसका मतलब होता है to talk the double Dutch. अब इस idiom को हम याद कैसे रखेंगे? इस idiom के पीछे एक कहानी है और वो ये है कि जो हॉलैंड था, हॉलैंड एक कंट्री है, वो बहुत सालों से, कई सालों तक इंग्लैंड से युद्ध में उलझा रहा और हॉलैंड के निवासी को डच कहा जाता है। हॉलैंड के निवासी को डच कहा जाता है। तो हॉलैंड के निवासी को लेकर, जो हॉलैंड के निवासी डच थे, उनको लेकर इंग्लैंड में बहुत सारी अभद्र भाषाएं बोली गई और उनके लिए मुहावरे भी बोले गए। तो उनमें से ये एक मुहावरा है to talk the double Dutch. तो जैसे मान लीजिए अगर दो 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 पर्सन, मतलब दो आदमी हैं, दोनों ही इंग्लैंड के हैं और एक एक पर्सन जो है वो डचों की तरह बात कर रहा है, मतलब जो हॉलैंड के निवासी होते हैं डच, उनकी तरह बात कर रहा है। तो दूसरा जो इंग्लैंड का निवासी होगा वो ये बोलेगा कि क्या डचों की तरह बात कर रहे हो, मतलब to talk the double Dutch. वो वहाँ पे ये idiom यूज़ करेगा ना, to talk the double Dutch मतलब क्या मूर्खों की तरह बात कर रहे हो। तो to talk the double Dutch का मतलब हो जाएगा टू टॉक फुलिशली, मूर्खतापूर्ण तरीके से बात करना। इस idiom को हम ऐसे याद रख सकते हैं कि दो पर्सन हैं, वो क्या कर रहे हैं, वो दोनों ही इंग्लैंड के हैं और वो दोनों आपस में बात कर रहे हैं, और एक जो इंग्लैंड का निवासी है वो मूर्खों की तरह बात कर रहा है। तो दूसरा इंग्लैंड का निवासी ये बोलेगा कि क्या तुम मूर्खों की तरह बात कर रहे हो, तो वहाँ पे वो ये idiom यूज़ करेगा to talk the double Dutch, क्या तुम डचों की तरह बात कर रहे हो, मतलब तुम क्या मूर्खों की तरह बात कर रहे हो। तो to talk the double Dutch का मतलब हो जाएगा टू टॉक फुलिशली, मूर्खतापूर्ण तरीके से बात करना। नेक्स्ट idiom है the ins and outs. The ins and outs का मतलब होता है the full details of a thing, मतलब किसी भी चीज़ का फुल डिटेल, किसी भी चीज़ का फुल डिटेल उसको हम बोलते हैं the ins and outs. Next idiom है टाइम एंड अगेन। उसका मतलब होता है अगेन एंड अगेन, मतलब बार बार। कोई भी चीज़ अगर बार बार हो रही है तो वहाँ पे हम ये idiom यूज़ करते हैं time and again. Next idiom है to take the bull, to take the bull by the horns. इसका मतलब होता है to grapple courageously with a difficulty that lies in our way. मतलब to take the bull by the horns का मतलब होता है कठिनाइयों का डट कर सामना करना, उसको हम बोलते हैं to take the bull, to take the bull by the horns. अब इस idiom को हम याद कैसे रखेंगे? इस idiom को हम याद रखेंगे ऐसे कि बुल का मतलब होता है, बुल तो हमें पता ही है, बुल का मतलब सांड होता है, और हॉर्न्स, हॉर्न्स का मतलब क्या होता है? सींग होती है, जो बुल की सींग होती है उसको हम बोलते हैं हॉर्न्स। तो जैसे कोई भी पर्सन गाड़ी लेके जा रहा है, रास्ते में गाड़ी लेके जा रहा है और सामने एक बुल खड़ा हो गया, तो वो क्या कर रहा है? To take the bull by the horns. वो बुल, सामने एक बुल खड़ा हो गया और वो बहुत ही गुस्से में है, तो वो पर्सन क्या कर रहा है कि वो उसके उसके हॉर्न्स को पकड़ के, उसके हॉर्न्स को पकड़ के मतलब उसके सींग को पकड़ के हटा रहा है। इसका मतलब कि और वो बुल हट भी नहीं रहा है क्योंकि वो बहुत ही गुस्से में है, तो उस बुल को, उस बुल के सींग को पकड़ के वो हटा रहा है, मतलब कट, वो उस कठिनाइयों का डट कर सामना कर रहा है करेजियसली।
मतलब साहसपूर्ण तरीके से उसका सामना कर रहा है। To grapple courageously with a difficulty that lies in our way, मतलब कि कठिनाइयों का सामना करना जो भी हमारे रास्ते में आई हुई है उसका। तो to take the bull by the horns का मतलब हो जाएगा कठिनाइयों का डटकर सामना करना। नेक्स्ट idiom है throw cold water upon. Throw cold water upon का मतलब होता है टू डिस्करेज, मतलब डिस्करेज हो जाना, मतलब हतोत्साहित हो जाना, निराश हो जाना, उसको हम बोलते हैं throw cold water upon. Next idiom है टर्न टेल। टर्न टेल का मतलब होता है टू रन अवे, मतलब दुम दबाकर भाग जाना, उसको हम बोलते हैं टर्न टेल। अब इस idiom को हम याद कैसे रखेंगे? जैसे मान लेते हैं कोई भी डॉग है, कोई भी कुत्ता है, वो क्या कर रहा है, अपने टेल को, अपनी पूंछ को टर्न कर रहा है, अपनी पूंछ को टर्न कर रहा है और अपनी पूंछ को टर्न करके मतलब अपनी पूंछ को घुमा के भाग गया, तो इसका मतलब वो दुम दबाकर भाग गया। तो टर्न टेल का मतलब हो जाएगा टू रन अवे, दुम दबाकर भाग जाना। नेक्स्ट idiom है to turn over a new leaf. इसका मतलब होता है to change the old habits and adopt new ones. यहाँ पे एक वर्ड यूज हुआ है अडॉप्ट। अडॉप्ट का मतलब होता है अपनाना। तो to turn over a new leaf का मतलब होता है कि पुरानी आदतों को त्याग कर नए सिरे से जीवन शुरू करना, उसको हम बोलते हैं to turn over a new leaf. अब इस idiom को हम याद कैसे रखेंगे? यहाँ पे जो वर्ड लिखा हुआ है न्यू लीफ, यहाँ पे जो वर्ड लिखा हुआ है न्यू लीफ, ये किसका प्रतीक होता है? मतलब न्यू लीफ का मतलब होता है कि नई पत्तियाँ। न्यू लीफ का मतलब होता है नई पत्ती। तो न्यू लीफ का मतलब हो गया नई पत्ती। इसका मतलब ये है कि जो पेड़ है उसने अपनी पुरानी पत्ती को, उसने अपनी पुरानी पत्ती को त्याग दिया है, मतलब उस पेड़ से पुरानी पत्ती झड़ गई है और अब न्यू लीफ आ गया है, न्यू लीफ आ गई है, आ गई है मतलब नई पत्तियाँ आ गई हैं। इसका मतलब उसने क्या किया है कि अपनी पुरानी जो भी चीज़ थी उसको हटाकर उसने नई चीज़ों को अपने जीवन में उतारा। तो इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी पर्सन जो अपनी पुरानी आदतों को त्याग दे और नए सिरे से अपनी ज़िंदगी को शुरू करे नई आदत के साथ, उसको हम बोलते हैं to turn over a new leaf. इस idiom को हम ऐसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट idiom है टेल अपॉन। इसका मतलब होता है have a bad effect on, मतलब बुरा प्रभाव डालना या फिर बुरा प्रभाव झेलना, उसको हम बोलते हैं टेल अपॉन, मतलब have a bad effect on, किसी भी चीज़ का बुरा प्रभाव।
नेक्स्ट Idiom है to take to one's heels. इसका मतलब होता है टू रन अवे, भाग जाना। ये Idiom तो हमने अभी भी पढ़ा है। नेक्स्ट Idiom है टू टेक टू हार्ट। इसका मतलब होता है to feel intentionally. To feel intentionally मतलब गहराई से महसूस करना। तो अगर कोई अपने हार्ट से, कोई अपने हार्ट से किसी भी चीज़ को सोच रहा है, किसी भी चीज़ को महसूस कर रहा है, तो टू टेक टू हार्ट का मतलब हो जाएगा गहराई से महसूस करना या फिर गहराई से सोचना। नेक्स्ट Idiom है to turn the table. To turn the table का मतलब होता है टू रिवर्स, मतलब स्थिति बदल देना। अगर कोई टेबल रखा हुआ है, कोई टेबल रखा हुआ है और किसी ने क्या किया कि उस टेबल को टर्न कर दिया, मतलब उस टेबल को मोड़ दिया, इसका मतलब कि उसको रिवर्स कर दिया, मतलब उस टेबल की पोजीशन को चेंज कर दिया। इसका मतलब ये हुआ कि उसकी स्थिति को बदल दिया। तो टू टर्न द टेबल का मतलब हो जाएगा टू रिवर्स, स्थिति बदल देना। नेक्स्ट Idiom है tooth and nail. Tooth and nail का मतलब होता है with all the force at command, मतलब पूरी शक्ति से, पूरी शक्ति से कोई काम करना, उसको हम बोलते हैं टूथ एंड नेल। जैसे हमें कोई भी एग्ज़ाम पास करना होता है तो हम अपनी पूरी शक्ति लगा देते हैं उसमें, मतलब हम उस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए टूथ एंड नेल लगा देते हैं, मतलब पूरी शक्ति लगा देते हैं। नेक्स्ट Idiom है turn up one's nose. Turn up one's nose का मतलब होता है to take lightly with. Turn up one's nose का मतलब होता है to take lightly with contempt. इसका मतलब होता है घृणा की दृष्टि से देखना। टर्न अप वंस नोज, इस Idiom का मतलब होता है to take lightly with contempt, मतलब घृणा की दृष्टि से देखना। तो इस Idiom को हम याद कैसे रखेंगे? वो ऐसे कि अगर कोई मतलब कोई भी पर्सन है, वो क्या कर रहा है कि टर्न अप वंस नोज, वो अपने मतलब नोज़ को टर्न कर रहा है। टर्न करने का मतलब कि वो अपने मुंह को फेर रहा है, वो अपने मुंह को टर्न कर रहा है, मतलब वो अपने मुंह को पीछे कर रहा है, वो अपने मुंह को दूसरी तरफ कर रहा है। अगर वो अपने मुंह को दूसरी तरफ करेगा तो उसका नोज़ भी तो टर्न होगा। तो टर्न अप वंस नोज़ मतलब अपने नोज़ को टर्न करना, इसका मतलब हो जाएगा कि किसी को घृणा की दृष्टि से देखना।
कोई अपने फेस को क्या कर रहा है, टर्न कर रहा है और किसी की तरफ मतलब हेटफुल नज़रिए से देख रहा है, मतलब घृणा की दृष्टि से देख रहा है। नेक्स्ट idiom है टर्न कोट। टर्न कोट का मतलब होता है one who changes political affiliations, मतलब दल बदलू, एक ऐसा इंसान जो कि दल बार बार बदल देता हो, उसको वहाँ पे हम ये idiom यूज़ करते हैं टर्न कोट। यहाँ पे जो वर्ड यूज़ हुआ है एफिलिएशंस, एफिलिएशंस का मतलब होता है संबंध, जो पॉलिटिकल एफिलिएशंस को मतलब पॉलिटिकल संबंध को चेंज करता है। ये जो वर्ड है एफिलिएशंस, इसके सिनोनिम हो सकते हैं connection, relation, rapport, R A double P O R T, rapport, या फिर एफिनिटी, या फिर हो सकता है affinity, A double F I N I T Y, affinity. तो यहाँ पे जो वर्ड लिखा हुआ है एफिलिएशंस, इसका मतलब होता है संबंध। अब इस idiom के पीछे एक कहानी है और वो क्या है उसको हम समझते हैं। Duke of Saxony, Duke of Saxony एक सामंत था जिसकी भूमि मतलब जिसके भूमि की सीमा जो थी वो फ्रांस और इंग्लैंड से मिली हुई थी। ड्यूक ऑफ सैक्सोनी एक सामंत था और उसकी भूमि की जो सीमा थी वो फ्रांस और इंग्लैंड से मतलब मिली हुई थी, सटी हुई थी। और वो जो सामंत था वो एक कोट पहनता था जो ऊपर से सफ़ेद था और अंदर से नीला था। तो जब उसे फ्रांस से वफादारी करनी होती थी तो वो क्या करता था, जब उसे फ्रांस से वफादारी करनी होती थी तो वो क्या करता था कि अपने कोट के सफ़ेद रंग को ऊपर रख देता था। और जब उसे इंग्लैंड से वफादारी करनी होती थी तो वो क्या करता था कि अपनी कोट को पलट देता था और नीले रंग को ऊपर रखता था। तो ये idiom वहीं से आया है, टर्न कोट। तो वो क्या कर रहा था, अपने कोट को टर्न कर रहा था। इसका मतलब कि वो दल को, अपने दल को बदल रहा था, कभी इस तरफ जा रहा था और कभी उस तरफ जा रहा था। तो वहाँ पे हम ये, ये idiom यूज़ करते हैं, one who changes political affiliations, मतलब जो कभी इस तरफ हो और कभी उस तरफ हो, कभी भी एक तरफ स्थिर ना हो। नेक्स्ट idiom है take up the cudgels. Take up the cudgels का मतलब होता है टू सपोर्ट और defend. Take up the cudgels का मतलब होता है टू सपोर्ट और डिफेंड, मतलब होता है समर्थन करना।
अब इस idiom को हम याद कैसे रखेंगे? यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है कजल्स। यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है कजल्स। कजल्स का मतलब होता है गदा। तो कोई व्यक्ति क्या कर रहा है कि गदा में हाथ लेकर किसी की रक्षा करने के लिए तैयार हो जाए। कोई व्यक्ति गदा में हाथ लेकर, हाथ में गदा लेकर, कोई व्यक्ति गदा मतलब हाथ में गदा लेकर रक्षा के लिए तैयार हो जाए, इसका मतलब वो उसके समर्थन में तैयार हो गया है, वो दूसरे व्यक्ति के समर्थन में तैयार हो गया है। तो टेक अप द कजल्स का मतलब हो जाएगा टू सपोर्ट और डिफेंड, मतलब समर्थन करना। इस idiom को हम ऐसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट idiom है टॉक टॉक। टॉक टॉक का मतलब होता है एग्जाजरेट द मैटर्स, मतलब बढ़ा चढ़ा कर कहना, उसको हम बोलते हैं टॉक टॉक। पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था स्मॉल टॉक, मतलब हल्की फुल्की बातें करना, लाइट कन्वर्जेशन करना, उसका मतलब ये था लाइट कन्वर्जेशन करना, स्मॉल टॉक। लेकिन यहाँ पे क्या है, टॉक टॉक, मतलब बात तो कर रहे हैं, बात तो कर रहे हैं, टॉक बातचीत तो हो रही है, कन्वर्जेशन तो हो रहा है, लेकिन बढ़ा चढ़ा कर कहा जा रहा है, एग्जाजरेट मैटर्स को एग्जाजरेट किया जा रहा है, मतलब बढ़ा चढ़ा कर कहा जा रहा है। इस idiom को हम ऐसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट idiom है throw in a towel. Throw in a towel, इसका मतलब होता है to be defend, to be defeated, हार जाना। थ्रो इन अ टॉवेल का मतलब होता है टू बी डिफीटेड, हार जाने को बोलते हैं। अब ये जो idiom है वो एक खेल से आया है, ये जो idiom है वो एक खेल से आया है, और वो खेल ये है, और वो जो खेल है वो बॉक्सिंग का है। अब बॉक्सिंग में क्या होता है, बॉक्सिंग के मैच में जब दो मुक्केबाज आपस में लड़ते हैं, बॉक्सिंग के मैच में जब दो मुक्केबाज आपस में लड़ते हैं तो उनके सहायक होते हैं, उनके जो सहायक होते हैं वो कोने में खड़े रहते हैं, वो तौलियाँ लेकर, उनकी तौलियाँ लेकर और पीने का पानी लेकर। बॉक्सिंग के मैच में जब दो मुक्केबाज आपस में लड़ते हैं तो कोने में उनके सहायक रहते हैं, वो तौलिया लिए रहते हैं और पीने का पानी लिए रहते हैं। तो अगर कोई मुक्केबाज, अगर कोई मुक्केबाज हारने लगता है या फिर वो बीच में ही उसको हार स्वीकार करनी है या फिर उसको वो खेल छोड़ना है, तो वो क्या करता है कि वो अपने सहायक को, वो अपने सहायक को इशारा करता है और वो सहायक क्या करता है कि रिंग के बीच में तौलिए को फेंक देता है। तो इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हो जाता है कि उस उस प्लेयर ने हार स्वीकार कर ली है, उस मुक्केबाज ने हार स्वीकार कर ली है। तो throw up, throw in the towel, throw in a towel, इसका मतलब हो जाएगा टू बी डिफीटेड, हार जाना। मतलब उसने टॉवेल को फेंक दिया, इसका मतलब कि उसने हार स्वीकार कर ली। थ्रो इन अ टॉवेल मतलब टू बी डिफीटेड, हार जाना। इसी से रिलेटेड एक और idiom होता है throw up the sponge. Throw up the sponge, तो कभी-कभी ऐसा होता है कि तौलिए की जगह स्पंज को फेंका जाता है। स्पंज जो होता है वो मतलब सॉफ्ट, एक सॉफ्ट, मतलब एक सॉफ्ट वो होता है, जो स्पंज होता है बहुत ही मतलब मुलायम होता है। वो जैसे सोफ़ा होता है या फिर गद्दा होता है, मतलब उस, उसमें वो लगाया जाता है, उसको हम बोलते हैं स्पंज। अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि स्पंज किसे कहते हैं। तो कभी-कभी क्या होता है कि तौलिए की जगह स्पंज को फेंका जाता है, तौलिए की जगह स्पंज को फेंका जाता है। तो थ्रो अप द स्पंज का भी मतलब वही होता है कि सरेंडर करना, आत्मसमर्पण करना, हार जाना। इस idiom को हम ऐसे याद रख सकते हैं। थ्रो इन अ टॉवेल का मतलब हो जाएगा टू बी डिफीटेड, हार जाना। नेक्स्ट idiom है take up a pinch of salt. Take with a pinch of salt, take with a pinch of salt का मतलब होता है टू एक्सेप्ट विद डाउट, मतलब संदेह के साथ स्वीकार करना। उसको हम बोलते हैं take with a pinch of salt, to accept with doubt, मतलब कोई भी ऐसी चीज़ जिसको आप संदेह के साथ स्वीकार कर रहे हैं, वहाँ पे हम ये idiom यूज़ करते हैं to take with a pinch of salt. अब इस idiom को हम याद कैसे रखेंगे? वैसे कि सॉल्ट का मतलब होता है नमक, सॉल्ट का मतलब नमक होता है, और पिंच का मतलब हो जाएगा कि चुटकी भर, पिंच का मतलब हो जाएगा चुटकी भर। तो take with a pinch of salt का मतलब हो जाएगा कि जैसे मान लीजिए कोई भी प-, कोई भी आदमी बैठा है खाना खाने, कोई भी व्यक्ति खाना खाने बैठा है और उसने क्या किया कि उस खाने को चखा नहीं और मतलब उसने पहले ही अंदाज़ा लगा दिया, पहले ही उसने अंदाज़ा लगा लिया कि नमक कम होगा, उस खाने में नमक कम होगा। तो उसने क्या किया कि पिंच, पिंच मतलब चुटकी भर सॉल्ट, चुटकी भर सॉल्ट उठाया चुटकी भर उसने सॉल्ट तो उठा लिया, लेकिन अभी भी वो मतलब संदेह कर रहा है, अभी भी संदेह कर रहा है कि नमक कम है कि ज़्यादा है, उसने उस खाने को चखा नहीं है, लेकिन फिर भी पिंच ऑफ सॉल्ट उठाया, मतलब चुटकी भर सॉल्ट उठाया, और अब वो संदेह कर रहा है कि पता नहीं खाने में नमक कम है कि बराबर है। तो इस idiom को हम या-, ऐसे याद रख सकते हैं कि take with a pinch of salt. Take with a pinch of salt का मतलब होता है टू एक्सेप्ट विद डाउट, मतलब संदेह के साथ स्वीकार करना किसी भी चीज़ को। नेक्स्ट है टर्न अ हेयर। इसका मतलब होता है to, to show any reaction. Turn a hair का मतलब होता है टू शो एनी रिएक्शन, मतलब कि प्रतिक-, प्रतिक्रिया दिखाना, उसको हम बोलते हैं टर्न अ हेयर। तो हेयर का मतलब बाल हो गया। अगर कोई अपने बाल को टर्न कर रहा है, अगर कोई अपने हेयर को टर्न कर रहा है, अगर कोई अपने हेयर को टर्न कर रहा है, इसका मतलब कि वो एक्शन ही अपना दिखा रहा है, वो अपने, वो अपना एक्शन ही दिखा रहा है, अपनी क्रिया ही दिखा रहा है। तो टर्न अ हेयर का मतलब हो जाएगा शो एनी रिएक्शन, प्रतिक्रिया दिखाना। नेक्स्ट है टॉल स्टोरीज। टॉल स्टोरीज का मतलब होता है एग्जाजरेटेड स्टोरीज। टॉल स्टोरीज का मतलब होता है एग्जाजरेटेड स्टोरीज, मतलब बढ़ा चढ़ाकर कही गई कहानी, उसको हम बोलते हैं टॉल स्टोरी। अगर स्टोरी टॉल है, स्टोरी टॉल है, इसका मतलब स्टोरी बहुत ही लंबी है। अगर स्टोरी लंबी है तो इसका मतलब ज़रूर फिक्स है कि बढ़ा चढ़ाकर कहा गया है। नेक्स्ट idiom है take the floor. Take the floor का मतलब होता है मेक अ स्पीच, भाषण देना, उसको हम बोलते हैं टेक द फ्लोर, मतलब मेक अ स्पीच, भाषण देना। नेक्स्ट idiom है take lying down. Take lying down का मतलब होता है टू एक्सेप्ट इंसल्ट, मतलब अपमान स्वीकार करना। वहाँ पे हम ये idiom यूज़ करते हैं take lying down, accept insult मतलब अपमान स्वीकार करना। फ्रेंड्स, हम जो भी idiom and phrases पढ़ रहे हैं ये प्रीवियस ईयर में आए हुए idioms and phrases हैं और इनको आप डेली 25 idiom and phrases पढ़ते रहा करिए और रिवाइज कर, रिवाइज डेली करिए, जिससे कि आप इस idiom and phrases को भूलें ना। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।